Hello, myself Sarowersingh Bhati and I am proud father of Hridayeshwar Singh Bhati. जब पूरा विश्व सचिन तेंदुलकर साहब का विदाई समारोह देख रहा था, तब एक नन्हा सा बालक Hridayeshwar Singh Bhati, जो चल भी नहीं सकता, जो ढंग से बैठ भी नहीं सकता, जो लोगों से हाथ भी नहीं मिला सकता, उसके दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। उसने उस प्रोग्राम में देखा कि उनकी मदर और उनके कोच को स्टेडियम में लिफ्ट करके लाया गया। तब उसके दिमाग में यह आइडिया आया कि क्यों ना हम एक ऐसा मोबिलिटी व्हीकल हो जो wheel chair power accessible हो। उस समय उसने महिंद्रा स्कॉर्पियो ऑटोमेटिक को रैंप मॉडिफिकेशन से एक अनदर मोबिलिटी व्हीकल का इनोवेशन कर दिया। Hridayeshwar Singh Bhati का सपना है कि कभी सचिन तेंदुलकर साहब से मिले और वो अपनी ये डिजाइन या अपना व्हीकल उन्हें गिफ्ट करें, और ताकि उनके कोच और उनकी मदर को एक powered wheel chair accessible mobility vehicle मिल सके। उसका दृढ़ विश्वास है एक्सेसिबिलिटी खरीदी नहीं जा सकती, एक्सेसिबिलिटी का सिर्फ आविष्कार हो सकता है। और यही दृढ़ सोच से उसने मेरा भी हौसला बढ़ाया है। कल्पना कीजिए, जब हम नेशनल अवार्ड लेने किसी फंक्शन में गए थे, उस समय चेन्नई एयरपोर्ट पे लैंड करने पर हमें ये पता चला कि पूरे चेन्नई में ही मोबिलिटी व्हीकल नहीं है। तब उसने ये बोला, पापा हमने जो चीपेस्ट मोबिलिटी व्हीकल जो उसका आविष्कार उसने किया था, क्यों नहीं पूरी दुनिया को बताया जाए, क्यों नहीं लोगों को ये बताया जाए कि मोबिलिटी व्हीकल एक हकीकत है, इसे बनाया जा सकता है। और उसने वो करके दिखा दिया और उसने चीपेस्ट मोबिलिटी व्हीकल बनाया। आविष्कार तो उसने बहुत किए हैं, 6 प्लेयर किया, 12 किया, 60 किया, 16 बाई 16 सुडोकू का आविष्कार किया, लेकिन उसके कुछ आविष्कार सिर्फ इतने महत्वपूर्ण हैं कि वो लोगों की सेवा भी करते हैं, मानवता की सेवा भी करते हैं। उनमें से मोबिलिटी व्हीकल्स प्रमुख हैं। आज उसने अपने देश का नाम बढ़ाया है। हमारे देश में शतरंज का आविष्कार हुआ था और उसने Circular Chess का आविष्कार करके भारत का नाम पूरे विश्व में रोशन किया। आज अगर सही मायनों में देखा जाए तो वो एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुलझा हुआ, बहुत ही स्ट्रांग, डिटरमिन्ड और एक इनोवेटिव ह्यूमन है। आज मुझे उसकी पंक्तियां याद आती हैं। मैंने इसे चलते हुए भी देखा था, मैंने हृदयेश्वर को नाचते हुए भी देखा था। 4 साल की उम्र के बाद जब हमें पहली बार पता चला कि इसको एक रोग है जिसका नाम है Duchenne Muscular Dystrophy, वो हमारे उस समय मुंह उतर गया था। He rose to occasion and he said, पापा कौन नहीं है डिसेबल्ड, आप भी डिसेबल्ड हो, मैं भी डिसेबल्ड हूं, पूरी दुनिया डिसेबल्ड है। बस कुछ डिसेबिलिटीज दिखती हैं, कुछ डिसेबिलिटीज दिखती नहीं है। एंगर, ग्रीड, क्या ये डिसेबिलिटीज नहीं है? ये सब डिसेबिलिटीज है। और किसमें डिफरेंट डिफरेंट एबिलिटीज नहीं है? मुझ में भी डिफरेंट एबिलिटीज होंगी। आज मेरे वा-, मैं आज आपको एक बात कह रहा हूं, मार्क my words, एक दिन मैं उड़ूंगा। 4 साल की उम्र के बच्चे के शब्द सुन के मुझे उस समय विश्वास नहीं हुआ था, लेकिन आज ये हकीकत है कि वो आज उड़ रहा है। आज वो Youngest Patent Holder Of India है, Youngest Disabled Patent Holder of the World है। दुनिया उसको मिनी स्टीफन हॉकिंस से जानने लगी है। यहां तक तो कुछ लोगों ने तो ये भी कहा कि विल्मा रुडोल्फ और स्टीफन हॉकिंस के बाद कोई आ-, दूसरा डिसेबिलिटी आइकन हमारी दुनिया में आ गया है। उसकी सोच ऐसी है कि वो दुनिया की सेवा करना चाहता है और उसकी सोच ऐसी है कि वो हमेशा ये कहता है कि everyone is disabled and the thing is that कि it is mandatory, but only thing is that we need to become differently abled and try to help others to become differently abled. This is optional. Forget about what is mandatory. Let's focus on what is optional. I really give a big salute to my son, and I believe that he is not my son. In a way, he is intellectual capital of our country. बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हम पेरेंट्स पर, हमें देश की धरोहर को संभाल के रखने की। हमें कई बार लगता है कि हम उसके लायक नहीं हैं, पर हमारा प्रयास जारी है और इसमें हमें सब लोगों की मदद मिलती है और सब लोगों की मदद की अपेक्षा भी हम करते हैं और की भी है लोगों ने। और हम यही मानते हैं कि आज अगर दुनिया उनका सपोर्ट और सब लोगों का साथ नहीं होता तो शायद हम पेरेंट्स इतने काबिल नहीं थे कि हम ऐसे बच्चे का ख्याल रख पाते या ऐसे बच्चे की इतनी बड़ी-बड़ी थिंकिंग को हम लोग एनकरेज कर पाते। I am totally speechless. मुझे इस समय समझ नहीं आ रहा मुझे क्या कहना चाहिए, but a big salute to all his supporters, all his well wishers. Thanks.